मैं बन की चिड़िया बन के बन बन बोलूं रे।
आज हिंदुस्तान की फिल्मों में फिल्म एक्टर्स की बहुमुखी प्रतिभा देखने को मिलती है, पर क्या आप जानते हैं भारतीय फिल्मों की पहली हीरोइन कौन थी और कौन थी पहली महिला निर्माता निर्देशक?
क्या ब्याह का नौता देने आए हो? तुम बुलाओ या न बुलाओ, मैं तो आऊंगी।
और ये भी कि ये दोनों कीर्तिमान एक ही के नाम हैं। इतना ही नहीं, decor design, art, music, dance विधाओं में विदेश से शिक्षा प्राप्त करने वाली ये पहली महिला कलाकार थीं।
कोई बात नहीं, वैसे ही ओह, ये मन नहीं मानता।
इन्होंने अपने जीवन काल में सिनेमा जगत के अनेकों हस्तियों को शोहरत की ऊंचाइयों तक पहुंचाया, लेकिन इन्हें अपनी उदार दिली के बदले मिला धोखा न सिर्फ अपने प्रेमी से बल्कि इनके साथ काम करने वालों ने भी इनसे गद्दारी दिखाई।
आए तो सही, मरी का मुंह नोच डालूंगी।
दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Bollywood Itihaas और मैं हूं सुषमा मिश्रा। आज हम बात कर रहे हैं उस अभिनेत्री की जो फिल्मों से प्रसिद्ध नहीं हुई, बल्कि जिन्होंने हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को प्रसिद्धि दिलाई।
एक शब्द भी न बोलोगे, एक मीठा प्यारा शब्द नहीं, नहीं।
एक महान परिवार में पैदा हुई इस अदाकारा ने अपनी मेहनत और कामयाबी से अपनी अलग और बेहतरीन लेगेसी छोड़कर इस दुनिया से विदा ली। पर आप यकीन नहीं करेंगे कि दो शादियों के बावजूद इनकी अरबों की जायदाद का कोई वाली वारिस नहीं था। दोस्तों, हम आज बात कर रहे हैं हिंदी सिनेमा जगत की शान, पहले दादा साहेब फाल्के अवार्ड से सम्मानित श्रीमती Devikarani की।
बिछड़ गए मोरे संग संगाती, नाव खेवैया जीवन साथी।
इनके चाहने वालों और सिनेमा पत्रकारों ने इन्हें ड्रैगन लेडी का खिताब भी दिया था। इनका हर कदम अपने ज़माने से फॉरवर्ड ही रहा। जिस ज़माने में फिल्मों में आना भी बुरा माना जाता था, उस काल में इन्होंने फिल्म से जुड़े फील्ड्स की गहन शिक्षा प्राप्त की। हिंदी सिनेमा की पहली स्टार Devikarani का फिल्मी सफ़र संघर्षपूर्ण रहा और बेहद कामयाब भी। आज के आंध्र प्रदेश में पैदा हुई Devikarani के पिता मद्रास के पहले सर्जन जनरल थे। वे विख्यात कवि रविंद्रनाथ टैगोर के परिवार से संबंधित थीं।
आपको जानकर अचरज होगा कि उनके माता-पिता एक दूसरे के कज़न थे और गुरुदेव उन दोनों के मामा। बंगाल के इस टैगोर परिवार में तमोसेरे या फुफेरे भाई बहनों में आपस में विवाह कराए जाने की प्रथा थी। Devikarani के पिता colonel M N Chaudhary Rabindranath Tagore की बहन सुकुमारी देवी के पुत्र थे और उनकी माता लीला देवी चौधरी टैगोर की एक और बहन इंदुमती देवी चट्टोपाध्याय की पुत्री थी। Devikarani का जन्म 30 मार्च 1908 को हुआ था। उन्हें 9 साल की उम्र में ही पढ़ने के लिए ब्रिटेन भेज दिया गया था। स्कूल की शिक्षा पूरी करने के बाद वे सन 1920 के दशक में नाट्य शिक्षा ग्रहण करने के लिए जर्मनी चली गईं और वहां Royal Academy of Dramatic Art यानी राडा व रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक नामक संस्थाओं में भर्ती हो गईं। वहां उन्हें स्कॉलरशिप भी प्रदान किया गया। उन्होंने आर्किटेक्चर, टेक्सटाइल एवं डेकोर डिज़ाइन जैसी विद्याओं का भी अध्ययन किया और एलिजाबेथ आर्डन में काम करने लगी। अपने पहले शौहर से उनकी मुलाकात लंदन में पढ़ाई के दौरान हुई। हिमांशु राय वैसे तो वकील थे, लेकिन फिल्म निर्माण में जुटे थे। वे Devikarani की फाइन आर्ट में निपुणता देखकर बहुत प्रभावित हुए। जब उन्होंने अपनी पहली film a throw of dice बनानी शुरू की तो बिना एक्सपीरियंस वाली Devikarani को सेट और ड्रेस डिजाइनिंग की जिम्मेदारी सौंप दी। इस फिल्म के पोस्ट प्रोडक्शन के लिए दोनों ने मिलकर जर्मनी की यात्रा की और वहां रहकर फिल्म निर्माण से संबंधित कई विद्याएं सीखी। बस इसी दौरान उनका आपसी लगाव बढ़ा और सन उन्नीस सौ उनतीस में दोनों ने विवाह कर लिया।
And all the while, I shall pray for you.
Bharat में उन दिनों फिल्में बनने लगी थीं। हिमांशु और देविका भारत वापस आ गए। भारत आकर उन्होंने फिल्में बनानी शुरू की। उनकी पहली फिल्म आई सन 1933 में, जिसका नाम था कर्मा।
Your tigers, his hunter's eye has been on them for years.
Exactly.
Hindi और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में बनी इस फिल्म में देविका हीरोइन बनी और हीरो बने खुद हिमांशु। अंग्रेजी वर्जन फिल्म रिलीज हुई लंदन में, जहां ये काफ़ी लोकप्रिय हुई। लोग Devikarani को कलाकार के स्थान पर स्टार कहने लगे। यहाँ तक कि बीबीसी ने अपने पहले टीवी चैनल पर उन्हें बुलाया और भारत के लिए होने वाले शॉर्ट वेव रेडियो सेवा का उद्घाटन भी करवाया। इस तरह Devikarani भारतीय सिनेमा की पहली महिला फिल्म स्टार बनी। इस फिल्म की खास बात ये रही कि इनमें इस कपल ने 4 मिनट का एक लंबा लिप लॉक किसिंग सीन भी दिया था, जो संभवतः आज तक का एक रिकॉर्ड है।
हालांकि भारत में इस फिल्म में वो कामयाबी नहीं मिली, लेकिन Devikarani का जलवा तो कायम हो ही गया था। इसके बावजूद उन्होंने अपने को पूरी तरह से फिल्मों को समर्पित कर दिया और इस तरह से बॉम्बे टॉकीज़ का जन्म हुआ। बॉम्बे टॉकीज स्टूडियो की स्थापना Devikarani और उनके पति हिमांशु राय ने मिलकर की। बॉम्बे टॉकीज़ का नाम उन स्टूडियोज़ में आता है जो हिंदुस्तान में शुरुआती दिनों में बनी फिल्म कंपनियां हैं। महंगे से महंगे और अत्याधुनिक उपकरण जर्मनी से मंगाए गए और स्टूडियो को पूरे जोश और जज्बे के साथ शुरू किया गया। अशोक कुमार, दिलीप कुमार, madhubala और लीला चिटनिस जैसे महान कलाकार बॉम्बे टॉकीज़ की ही पैदाइश माने जाते हैं। बॉम्बे टॉकीज़ का सफ़र भी आसान नहीं रहा। 1934 में हिमांशु राय ने एक फिल्म शुरू की, जीवन नैया। हीरो रखा गया एक उभरते कलाकार नजमुल हसन को। कुछ रील की शूटिंग के बाद हसन ने Devikarani को न जाने क्या घुट्टी पिलाई कि वो उनके साथ लापता हो गईं। हिमांशु राय बहुत परेशान हुए क्योंकि परिवार तो टूट ही रहा था, फिल्म के लिए लिया हुआ भारी कर्जा भी डूब रहा था। फिर उनके एक कर्मचारी शशधर मुखर्जी ने किसी तरह उन्हें ढूंढकर वापस बुलाया। कहते हैं हसन की चालबाजी को देविका भली भांति समझ गई थीं और शायद यही कारण था कि उन्होंने अपने यहाँ तनख्वाह पर काम करने वाले मुस्लिम कलाकारों को हिंदू पहचान दी। कम लोग जानते हैं कि यूसुफ खान को दिलीप कुमार और मुमताज़ बेगम को madhubala का नाम देने का फैसला Devikarani का ही था। यह बात दिलीप कुमार ने अपने एक इंटरव्यू में भी कही थी। हसन को फिल्म से आउट कर दिया गया और मुखर्जी ने अपने साले को इंट्रोड्यूस किया जिसका नाम था अशोक कुमार।
निर्मला देवी की सखी है प्रमिला देवी और उनकी सखी है बाबू मोतीलाल की बहन।
जी हाँ, वही दादा मुनि जिन्होंने अगले छह दशकों तक भारतीय फिल्म जगत पर राज किया। दोनों की जोड़ी ऐसी जमी कि उन्होंने एक के बाद एक दस सुपरहिट फिल्मों में काम किया। अछूत कन्या, किस्मत, शहीद, मेला और जीवन प्रभात जैसी बेहद लोकप्रिय फिल्में बॉम्बे टॉकीज की ही then हैं। अछूत कन्या उनकी बहुचर्चित फिल्म रही है क्योंकि वह फिल्म एक अछूत कन्या और एक ब्राह्मण युवक के प्रेम प्रसंग पर आधारित थी।
तुम वामन हो, मैं अछूत।
उधर जीवन प्रभात में इनका ठीक उल्टा यानी ब्राह्मण लड़की और उसके नीची जाति के प्रेमी की कहानी थी।
सन 1940 में हिमांशु राय के अचानक निधन से Devikarani बेसहारा हो गईं। बॉम्बे टाकीज का संपूर्ण संचालक उनके पति ही करते थे। Devikarani ने अपने स्टूडियो के संचालन के लिए जी जान लड़ा दिए, परंतु सन 1943 में शशधर और अशोक कुमार तथा अन्य विश्वसनीय लोगों ने बॉम्बे टॉकीज से संबंध समाप्त करके फिल्मिस्तान नामक नया स्टूडियो बना लिया। परिणाम स्वरूप Devikarani को फिल्मों से अपना नाता तोड़ना पड़ा। उन्होंने रूसी चित्रकार निकोलाई रोरिक के पुत्र स्वेत्स्लाव रोरिक के साथ सन 1945 में विवाह कर लिया। दोनों कुछ दिनों तक शिमला में रहे, फिर बैंगलोर जाकर बस गए। वहां दोनों ने लगभग 450 एकड़ जमीन खरीदी और विशाल फार्म हाउस बनाकर एकांत में रहने लगे। 1958 में जब भारत सरकार ने पद्म पुरस्कार देने की शुरुआत की तो Devikarani को पद्मश्री दिया गया। 1969 में जब दादा साहब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत हुई तो सबसे पहले Devikarani को चुना गया। 1990 में उन्हें सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। जनवरी 1993 में पति स्वेत्स्लाव रोरिक की मृत्यु के बाद वे बिल्कुल टूट सी गईं और अगले साल यानी 9 मार्च 1994 को उनकी भी मृत्यु हो गई। Devikarani का अंतिम संस्कार संपूर्ण राजकीय सम्मान के साथ किया गया था। उनके कोई औलाद या वारिस नहीं था, तो कोर्ट के आदेश से सरकार ने उनकी जमीन अधिग्रहित कर ली। वर्ष 2011 में डाक तार विभाग ने उन पर एक पोस्टेज स्टैम्प भी निकाला। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आप Devikarani के जीवन से जुड़ी किसी और पहलू के बारे में बात करना चाहते हैं तो वह भी कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। अब दीजिए अपनी दोस्त और होस्ट सुषमा मिश्रा को इजाज़त। नमस्कार।